नमस्कार दोफसन स्वागत्याप का हमारे चैनल लचार जागंद्र मिस्टा में आज हम बात करेंगे आज के कर्णिय राश्कितनिक रास्पल की लेकन उससे पहले बात कर लेते हैं आज के पंचांग के बारे में पांच सितंबर 2021 रवी बार का दिन है और भादर पदर कृष्ण पक्षी आज त्रोदर्शीती थी है नच्छत्र की बात करें तो आज शलेसा है और अब जीत महूर्त की बात करें तो दुपाहर 11 बच के 37 मिट से ले के दुपाहर 12 बच के 35 मिट तक रहेगा आज के सुरूद है सुबए 5 बच कर 50 मिट पे और चंद्रमा की जो इस्तिती होगी वह हो गोई साम 6 बच कर 15 मिट तक रहेगी करकराश में इसके बात शिंगराश में गोजर कर जाएंगे आज के जो अशुब समय होगा वह तक रीवन होगा दुपाहर 1 बच कर 50 मिट से ले के दुपाहर 2 बच कर 42 मिट तक रहेगा इस अशुब समय में कोई भी सुब और नए कार की सुरूद ना करेने तो बिग्न वाधाईया सकती है अब बात करते हैं आज के कन्य राश की दनिक रास्मल की और यह प्रेक्शन चंद राशी पर अधारित है कन्य राश के यादकों आज चार सुब समाचार मिलेंगे आज आपके केरियर में, बिजनेस वियापार में, घरेलू जीवन या फिर विद्यार्थी लेवल पर हैं तो इन सभी चेतरों से काफी ज़दा सुब समाचारों की प्राप्ती होगी एक तो मानसमान में बर्दी होगी, किसी भी चेतर में हो, समाजिक चेतर में हो या फिर बिजनेस वियापार से जुड़े होगे हैं, या फिर आप केरियर यानि नौकरी करते हैं इन छेतरों में भी आपको मानसमान की प्राप्ती होगी करने राश के याद को हो तो पहला सुब समचार आज आज आपको मानसमान में बर्दी होगी और आज आज आपके अंदर कई तरह के बदलाओ देखने को मिलेंगे परिवर्तन देखने को मिलेंगे और ये बदलाओ ये परिवर्तन कन्य रास के आज को आपके काफी लाबदायक रहेगा देखें आज कुछ ऐसे मित्रों से मुलाकात हो सकती है जो आपके लिए काफी लाबदायक शावित होंगे आपको भुविष में कुछ प्लानिंग देशकते हैं आज आपके नोकरी में मानसमान के साथ साथ प्रोमोशन भी हो सकते हैं काफी समय से जिस प्रोमोशन को लेकर चिंताएं थी या फिर इंतजार कर रहे थे वेट कर रहे थे वो इंतजार आज खत्म होता हुआ न जड़ाएगा तो कन्यरास के याद को ये दोसरा सुबसमाचार है क्योंकि प्रोमोशन की योग बनेंगे तो सेलेर में ब्रदी होगी मानसमान में ब्रदी होगी कद बढ़ेगा रूतबा बढ़ेगा और आज आप काफी प्रसंद मोड में रहेंगे कन्यरास के याद को कन्यरास के याद को जो भी द्यारती हैं आज आपको अपनी मेहनत के बल पर सफलता मिलती दिखाई दे रही है लेकिन मेहनत तो करना पड़ेगा घूमने फिनने से बचना होगा जितना मिहनत करेंगे कन्यरास के याद को उतना आपको लाब में मिलेगा दोस्तों यहाँ पर देखे आपके दोस्तों को सहयोग प्राप्त होगा पढ़ाय लिखाई पर किसी कंपटीशन के तियारी में जुटे हुए हैं लाब देखने को मिलेगा कोई खास रिजल्ट आना है तो उस रिजल्ट से भी आज आपको काफिल यहीं की परसनलता मिलेगी आज आपके जो भी पुराने कार हैं वो कार पूरे होते दिखाई देंगे रुके वे जो काम है वो पूरे होते दिखाई देंगे तो कने राज क्यातकों आज अपनों का साथ मिल रहा है, भाग का साथ मिल रहा है, हाँ आज आपको 6 बच कर 15 मिनित की इस्तिती बागी बहुत अच्छी रहने वाली है, उसके बाद जरूर थोड़ा ध्यान रखना होगा, लेकिन पूरा दिन तो आपके लिए काफी बेतर है, कई प्रकार के महतपूर काम जो काफी समय से नहीं हो पा रहे थे, वो कार पूरे होते नजराएंगे, यानि आपके दोरा सोचे हुए कार जरूर पूरे होंगे आज की निन, तो कने राज के राज को आज आपको तीसरा सुबसमाचार मिलेगा आपके घर परिवार में, अग पुराने पैसे अगर इन्वेस्ट किये होए तो उससे भी लाब होगा, आज आपको लोटरी सट्टा से जवर्जस्त मुनाफ़ा प्राप्त होगा, धन इंकम में ब्रिद्धी होगी, जमीन प्रपरिटी बेच के लाब कमा सकते हैं, रियल स्टेट कॉंडरक्शन से पैसे जुड़ों कि लाब होगा, यह फिर मारकेटिंग के छेतर से जुड़ों के लाब होगा, यह चोथा सुबसमाचार मिलेगा, क्यूंकि लोट के मंजूर होने से आपकी आर्थिक आयमे मजबूती आएगी, बिती मामलों में काफी सुधार देखने को मिलेगा, आज के सुरुत बढ़ेंगे धन खर्चों में कुछ कम्या आएंगे नियंद्रन कर पाएंगे आज आप यानि की कुछ नए चीज़ों के खरीदारी कर सकते हैं कन्यराज के जातकों घर परिवार के लिए कुछ महतपूर्ण चीज़ें खरीशकते हैं सुक्साधनों में बृद्धी करते हैं जराएंगे और यह सुक्साधन में बृद्धी आपके लिए काफी महतपूर्ण रहने वाली है तो निश्यतर पर अगर कहा जाए तो कन्यराज के जातकों आज आपको लाब के सासथ कई महतपूर्ण काम करेंगे पुराने कामों को पूरा करने का प्रयास करेंगे बड़े अधिकारियों से उच लेवल अधिकारियों से तालमेल आपके लिए काफी लाबदायक शावित होगा राजनीतिक छेतर से जिड़ो हुए हैं तो कन्यराज के आपको लाब होगा राजनीत के सासथ कुछ ऐसे कार जो काफी समय से पेंडिक थे हुए उनका आपको सकते हैं और इसमें आपके घर पड़िवार के सभी सदसों का मेल मिलाप होगा जो सिंगल जातक है कन्यराज के आपको उनके जीवन में किसी नए दोस्त के दस्तक हो सकती है जो कि इनके लिए काफी लाबदायक शावित होगी तो कन्यराज के आपको आपका दाम पत्ती संताने मतभेद दूर होंगे और आपके लिए एक सुबसमाचार यह है कि संतान प्राप्ती के रूप में आपको जरूर सुबसमाचार मिलेगा यनि आपको और भी ज़्यदा सुबसमाचारों की प्राप्ती हो रही है आज की दिन संतान की तरक्य से संतान की काम्याबी से कर मिला कर चलेंगे जीवन साथी आज आपको जज़बातों को समझेंगे आज आपको कद्र करेंगे मान समान करते दिखाए देंगे और ये आप दोनों के रिष्टे को और भी मजबूत करता हुआ दिखाए देगा तो कने रासकेत को आज आपको चारो तरप से मान समान मिलेगा समाज में मांसमान बढ़ेगा, रुतबा कद बढ़ेगा राजनेसे जड़े हुएं तो यहां पर भी लाब होगा बिदेश की यात्राई हो सकती है बिदेश जाने का सुनहरा मौका मिल सकता है कनیरास कै devoted को बिदेश में कुछ काम करने का सुनहरा मौका मिलेगा बीदेश में सेटलमेंट होने का बीदेश में अच्छी संस्ता में दाखिला लेने का चाहिए वो बैद्यारति को ले हो या फिर अच्छी जोब मिलने के संभावना बनी हुई है तो कुल मिलाखे कहा जाए तो करने राज करते हैं आज आपको लाव मिलेगा आज ब्यार्थ के चिंताइक छोड़ देजे बस आपको किशी से लडाई जगड़े से दूरी बनाया रखना है ब्यार्थ के किशी से बिवाद ना करें और लेन देन का मामला ज्यादा ना करें ज्यादा ज्यादा लाव मिलेगा ज्यादा पैसा अगर लगाते हैं बिजनेस ब्यापार में तो लाव होगा लेकिन एक्सपर्ट से सलाह ले धन के मामले में धन लाव की योग हैं जीवन साथी की उननत होने की योग बन रहे हैं जीवन साथी अगर नोकरी करते हैं तो उनक से ज़्यादा विश्वास ना करें लेकिन विश्वास करके और आगे बढ़ने के भी आवश्यक्तर रहेगी तभी तो इसका लाब भी मिलेगा क्योंकि आज पार्टनर के साथ भरोसा तो बनाए रखना है पार दस्तरा बनाए रखने की जरूरत होगी लब पार्टनर के साथ ज़्यादा इंज्वाइ करते दिखाए देंगे ज़्यादा ज़्यादा वक्त यानि बितानी कोशिश करेंगे तो करनी राज के आज आपका शुबरंग रहेगा हरा भाग साथ निवारा आपका नाइन्टी टू परसंट दोस्तों जयाते तो वीडियो लाइक जरूर करें ने तो छोनों कि सब्सक्राइब करें उसे शियर करिये जैसेंगे